Hello traders, welcome to your channel chart with trade. आज की वीडियो में हम सो मेजर bluechipstocks का Important Support Level को एनालिसिस करेंगे, कहां पे प्राइस के लिए strong and important support level बन रहा है डिटेल्स में कवर करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आप ChartwithTrade चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। जो पहला स्टॉक है, स्टॉक का नाम है एशियन पेंट्स। देखिए एशियन पेंट्स जो है यहाँ पे कंटिन्यूअसली 2004 के बाद एक ट्रेंड लाइन से support ले रहा है एंड मल्टीपल टाइम यहाँ पे support लिया है। एंड यहाँ पे देखिए जो रेड लाइन जा रहा है ये हो गया 200 वीक का मूविंग एवरेज। अभी के लिए जो स्ट्रॉन्ग support बन रहा है एशियन पेंट्स के लिए वो बन रहा है डबल टू डबल जीरो से टू थ्री डबल जीरो के आसपास है। सेकंड स्टॉक जो है वो हो गया यहाँ पे hdfcbank का। देखिए प्राइस एक्शन में hdfcbank के लिए support बन रहा है वन थ्री डबल जीरो से वन थ्री सिक्स जीरो के आसपास। देखिए जो support एंड resistance लेवल है हमेशा एक जोन का बनता है एंड इसमें भी एग्जैक्टली ऐसा हुआ है, कभी भी प्राइस 200 वीक मूविंग एवरेज को ब्रेक नहीं किया है। लगभग 17 साल में यहाँ पे दो बार ही 200 वीक मूविंग एवरेज को यहाँ पे ब्रेक किया है एंड प्राइस अभी उसके आसपास अभी आने की कोशिश कर रहा है, जो कि अभी के लिए लॉन्ग टर्म का जो support बन रहा है वो बन रहा है 1250 से 1350। इस 100 पॉइंट का जोन में hdfcbank का एक स्ट्रॉन्ग support बन रहा है लॉन्ग टर्म के लिए। एंड जो थर्ड स्टॉक है, स्टॉक का नाम है डॉक्टर रेड्डी। देखिए ये जो चार्ट ओपन है डॉक्टर रेड्डी का वीकली टाइम फ्रेम ओपन हुआ है एंड जो रेड लाइन जा रहा है ये हो गया 200 वीक का मूविंग एवरेज। डॉक्टर रेड्डी में देखिए मल्टीपल टाइम प्राइस इस ट्रेंड लाइन से support लिया है, जो कि 2009 से स्टार्ट हुआ था। लगभग 4 टाइम्स यहाँ पे टेस्ट कर लिया है एंड 5 टाइम यहाँ पे टेस्ट करने के लिए आ रहा है। उसके आसपास भी यहाँ पे 200 वीक का मूविंग एवरेज जा रहा है, जो कि जोन बन रहा है यहाँ पे 3500 से 3800 का जोन में। मतलब यहाँ पे 300 का पॉइंट का जोन में प्राइस के लिए एक स्ट्रॉन्ग support जोन बन रहा है डॉक्टर रेड्डी के लिए। And fourth one is hdfclife। देखिए hdfclife में एक ट्रेंड लाइन जा रहा है जब से प्राइस लिस्टिंग हुआ है। देखिए इस ट्रेंड लाइन को प्राइस मल्टीपल टाइम support लिया है एंड अभी के लिए जो लेटेस्ट support बन रहा है मल्टी ईयर का वो बन रहा है 450 के आसपास। देखिए 20-30 पॉइंट इधर उधर हो सकता है, क्योंकि इतना जो बड़ा टाइम फ्रेम का अगर support बनता है हमेशा से प्राइस थोड़ा नीचे भी जाता है, नहीं तो थोड़ा सा ऊपर से भी घूम सकता है। कि देखिए कितना बड़ा टाइम फ्रेम का चैनल के अंदर प्राइस चल रहा है, हमेशा से अपर बाउंड्री से सप्लाई आया है एंड लोअर बाउंड्री से support मिला है। 3 टाइम ऑलरेडी इसको टेस्ट कर चुका है, हाई प्रोबेबिलिटी है कि प्राइस अभी 4 टाइम इसको टेस्ट कर सकता है। एंड जो नेक्स्ट स्टॉक है वो हो गया hdfc लिमिटेड। hdfc लिमिटेड में देखिए लगभग यहाँ पे 2003 से प्राइस ओनली 3 टाइम यहाँ पे उसका 200 वीक मूविंग एवरेज को टेस्ट किया है। यहाँ पे 2009 में हो गया पहला बार, उसके बाद यहाँ पे 2013 के आसपास टेस्ट किया था, उसके बाद यहाँ पे कोविड के टाइम में भी टेस्ट किया था। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन जा रहा है जो कि 2009 के बाद प्राइस दो बार ऑलरेडी इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट कर चुका है। अगर इस टाइम प्राइस यहाँ पे नीचे आएगा एंड जो ट्रेंड लाइन का support यहाँ पे बन रहा है नियरली 2000 से 2200, hdfc के लिए जो स्ट्रॉन्ग support जोन बन रहा है वो जोन बन रहा है यहाँ पे 2000 से 2200 का बीच में। ये trend line act as a strong support zone, क्योंकि देखिए hdfc लिमिटेड का जो स्टॉक का कैरेट है वो प्राइस हमेशा से एक बार 200 वीक मूविंग एवरेज के नीचे जाता है, उसके बाद बाउंस बैक करता है। तो हाई प्रोबेबिलिटी बनता है कि ये जो ट्रेंड लाइन यहाँ पे जा रहा है एक बार प्राइस यहाँ पे टेस्ट कर सकता है 2000 लेवल के आसपास एंड इस लेवल के आसपास एक स्ट्रॉन्ग support बन सकता है hdfc के लिए। एंड जो नेक्स्ट स्टॉक हो गया आईसीआईसीआई बैंक। देखिए आईसीआईसीआई बैंक का जो चार्ट स्ट्रक्चर है 2008 से देखिए प्राइस में एक ट्रेंड लाइन जा रहा है जिसको प्राइस यहाँ पे कोविड से पहले भी टेस्ट किया था। एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन यहाँ पे क्रॉस कर रहा है। प्राइस इसको 2020 दिसंबर के आसपास ब्रेक किया था। ब्रेक करने के बाद देखिए यहाँ पे हाई लगाया था अराउंड 850 के आसपास। अगर प्राइस नीचे करेक्शन करता है, स्ट्रॉन्ग support जोन बन रहा है नियर 600 से 625 का। इस जोन में प्राइस को support मिलने का हाई प्रोबेबिलिटी बन रहा है। अगर प्राइस इस लेवल को होल्ड कर लेता है तो सही है, नहीं तो अगर इस लेवल को ब्रेक करेगा उसके बाद यहाँ पे 200 वीक मूविंग एवरेज को एक बार टेस्ट कर सकता है, क्योंकि प्राइस देखिए मल्टीपल टाइम हाई बनाने के बाद 200 वीक मूविंग एवरेज के नीचे जाने की कोशिश किया है। जो नेक्स्ट स्टॉक है वो हो गया एल एन टी। देखिए एल एन टी के लिए जो स्ट्रॉन्ग support जोन बन रहा है अभी के लिए बन रहा है नियर 1500 से 1570। प्रीवियस लाइफ टाइम हाई था। उसके साथ देखिए प्राइस यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग चैनल के अंदर प्राइस trading कर रहा था एंड चैनल को प्राइस यहाँ पे breakout दिया। breakout करने के बाद अभी पुल बैक कर रहा है। एंड नेक्स्ट स्टॉक जो है वो हो गया एसबीआई। देखिए इसमें आप आईटीसी को भी कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन अभी जो स्टॉक करेक्शन कर रहा है उनका Support Level एनालिसिस कर रहे हैं। आईटीसी तो वो दिया ही नहीं है ऑलरेडी, तो आईटीसी support के आसपास trading कर रहा है, उसको एनालिसिस करने की कुछ जरूरत नहीं है। देखिए एसबीआई में क्या हुआ है, प्राइस इस ट्रेंड लाइन से मल्टीपल टाइम प्राइस को resistance मिला है। लगभग 5 बार प्राइस यहाँ से resistance मिला था। उसके बाद प्राइस यहाँ पे इसको breakout किया। breakout करने के बाद 545 के आसपास हाई लगाया था एंड अभी करेक्शन कर रहा है। एसबीआई के लिए 400 के आसपास एक स्ट्रॉन्ग support जोन बन रहा है। इस जोन पर अगर एसबीआई आएगा तो वहां पे आप कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि जब भी प्राइस इतना बड़ा टाइम फ्रेम का breakout आता है, जब भी प्राइस पुल बैक करेगा ना, वही resistance जोन अभी के लिए act as a strong support zone. Next stock जो है वो हो गया पिडिलाइट। देखिए पिडिलाइट में देखिए एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन यहाँ पे क्रॉस कर रहा है 2014 से एंड इसका जो support जोन यहाँ पे बन रहा है नियर 1900 के आसपास। अभी तो जो इमीडिएट support बन रहा है वो बन रहा है यहाँ पे 2180 के आसपास। जो स्ट्रॉन्ग support जोन बन रहा है वो बन रहा है 1900 के आसपास। नेक्स्ट स्टॉक है अल्ट्राटेक। देखिए अल्ट्राटेक में मैं अभी वीकली चार्ट ओपन किया हूँ। प्राइस देखिए यहाँ पे एक मेगाफोन पैटर्न बनाया था, उसके बाद इसको breakout किया, breakout करके अभी पुल बैक कर रहा है। अल्ट्राटेक के लिए स्ट्रॉन्ग support बन रहा है 5400 से 5500 जोन के बीच में। ये स्टॉक के लिए ये जोन एक स्ट्रॉन्ग support जोन बन रहा है। देखिए बहुत सारा स्टॉक और भी है, आप देखिए कहाँ पे जो भी स्टॉक आपको फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग लगता है एंड उसका मल्टी ईयर का support के आसपास आ रहा है, उसको आप एनालिसिस कीजिए एंड उसका Important Support Level ढूंढिए एंड वहां पे आपका रिस्क रिवार्ड आप डिफाइन कर सकते हैं। आई होप कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you for watching.